Sponsored by super 35 coaching संस्थान, नर्सिंग में फर्स्ट रैंक देने वाला रीवा का एकमात्र संस्थान। पता सिरमौर चौराहा, Rama Govind palace, 3rd floor, Rewa.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Vindhyatimes में। मैं हूं आपके साथ स्वाति। Madhya Pradesh सरकार स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर कई तरह के दावे और वादे करती है, लेकिन कुछ ऐसे जिम्मेदार हैं जो सरकार की पूरी तरह से छवि को धूमिल करने में तुले हुए हैं। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के बीएमओ का गैर जिम्मेदाराना रवैया सामने आया है। मरीजों एवं परिजनों की शिकायत के आधार पर स्वास्थ्य एवं महिला बाल विकास सभापति अनीता सुमन के द्वारा औचक निरीक्षण किया गया। इस दौरान स्वास्थ्य केंद्र में काफी अव्यवस्था देखी गई। मरीज इधर से उधर भटकते हुए नजर आए। मरीजों के लिए भर्ती करने के लिए जो बेड दिए गए थे उनमें भी काफी ज्यादा गंदगी देखी गई। आसपास के क्षेत्र में भी गंदगी का अंबार लगा हुआ था। वहीं अगर नाश्ते की बात की जाए तो कभी कभार समय से नाश्ता मरीजों को उपलब्ध कराया जाता है। वहीं इस संबंध में सभापति के द्वारा जिला प्रशासन संबंधित अधिकारी से दोषी डॉक्टर पर कार्यवाही की मांग की गई है। आपको बता दें, ग्रामीण क्षेत्र में उप स्वास्थ्य केंद्र में हमेशा ताला लटका रहता है, जहां स्वास्थ्य केंद्र में पदस्थ डॉक्टरों के द्वारा मनपसंद मेडिकल की दुकानों में पर्ची लिखकर भेजी जाती है, जहां मनमाना पैसा वसूला जाता है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार कमीशन के आधार पर मेडिकल स्टोर संचालित किए जा रहे हैं। वहीं यह भी जानकारी सामने आई है कि बीएमओ के द्वारा ग्रामीण क्षेत्र के झोला छाप डॉक्टरों को भी संरक्षण दिया जाता है। उन्हीं के संरक्षण से झोला छाप डॉक्टर अपनी दुकान संचालित करते हैं। कई बार शिकायत करने के बाद भी इन संबंधितों के द्वारा कोई जांच या कोई कार्यवाही नहीं की जाती है। आपको बता दें, लगातार पदस्थ नियमों एवं जिम्मेदारों की लापरवाही सामने आ रही है। व्यवस्था में सुधार न होने के कारण स्वास्थ्य केंद्र आने वाले मरीजों को व्यवस्था न मिलने के कारण इधर से उधर भटकते रहते हैं। अब यह देखना होगा कि जिला प्रशासन के द्वारा कार्यवाही की जाती है या यह मामला ठंडे बस्ते में चला जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं हाटा से आया हूँ।
ये मरीज भर्ती कराए हैं, क्या कही समस्या?
समस्या ये थी कि मेरी बच्ची है और वो आकाशीय बिजली से लपक गरज से वो लपक खा गई थी। मैंने यहाँ पर्ची कटवाने के बाद फिर भर्ती बोले कि वाटर चढ़वा लो डॉक्टर साहब। फिर मैंने नर्स को दिया और वाटर चढ़ाने का काम शुरू कर दिए। फिर इसके बाद लेटाए वहाँ बेड में। मैंने सिस्टर से आकर के कहा कि मैडम चद्दर है? तो बोले कि चद्दर नहीं है, पहले आप दवा कराओ फिर चद्दर की बात करो। तो हमने कहा कि चद्दर तो आता है, क्योंकि सर सफाई के लिए यहाँ मरीज कई प्रकार के आते हैं तो चद्दर मिलना चाहिए। बोले आप पहले भर्ती 20 रुपये दो, भर्ती करवाओ, चद्दर नहीं है यहाँ पर। इस तरह से यहाँ व्यवस्था है।
तो क्या चाहते हैं?
हमें चाहते हैं कि जो शासन प्रशासन द्वारा यहाँ सुविधाएं मिलती हैं तो मरीजों को मिलना चाहिए। ऐसा नहीं कि मतलब उसको शांति दबा करके रखें।
मरीजों के शिकायत के आधार पर आज आप औचक निरीक्षण किए, क्या व्यवस्था पाए हैं हनुमना अस्पताल में?
पहली बात तो मैं औचक निरीक्षण में जब मैं आई तो यहाँ पर किसी भी बेड में बेडशीट नहीं लगा हुआ था। इसके बाद मैंने सिस्टर से पूछा कि सिस्टर क्यों आपकी ड्यूटी है तो यहाँ पर बेडशीट क्यों नहीं है, तो सिस्टर ने ये बताया कि बेडशीट यहाँ पर उपलब्ध नहीं है। इसके बाद मैंने कहा इतनी बड़ी हॉस्पिटल है तो बेडशीट तो होनी चाहिए। अभी मैं CMO से मैं बात करती हूँ, तो CMO से बात करने जब मैंने बोला, इसके बाद मैं लेबर रूम में चेक करने चली गई तो बेडशीट यहाँ पर मैं आई तो बिछा मिला मुझे। तो मैं ये पूछना चाहूँगी कि बेडशीट आया तो आया कहाँ से। इसके बाद मैं लेबर रूम में गई, जो कि कल शाम से 8 बजे से अब तक में 5 डिलीवरी हुई। 5 डिलीवरी में एक जच्चा और बच्चा है, बाकी लोगों को ये लोग घर जाने दिए, छुट्टी दे दिए। तो किस आधार पर ये लोगों ने छुट्टी दिया है? क्योंकि 48 घंटे रखने का हमारे यहाँ प्रावधान है और 48 घंटे जच्चा और बच्चा सुरक्षित रहते हैं, इसलिए यहाँ हाइजीनिक साफ़ सफाई होना चाहिए। क्योंकि जब डिलीवरी होती है तो जो फीमेल होती है उसको बड़ी तकलीफ़ होती है और बहुत सारे इन्फेक्शन होते हैं, इसलिए यहाँ पर रखना चाहिए हाइजीनिक साफ़ सफाई के हिसाब से।
देखा जा रहा है कि हनुमना एक ग्रामीण क्षेत्र है, हनुमना स्वास्थ्य केंद्र की व्यवस्था पूरी तरह पटरी में उतर चुकी है। ग्रामीण क्षेत्र में झोला छाप डॉक्टर हो गए, यहाँ हनुमना अस्पताल में साफ सफाई हो गया, जो उप स्वास्थ्य केंद्र भी संचालित हो रहे हैं बंद रहते हैं, पूरी तरह से बीएमओ पर आरोप लगता है।
आप
क्या
उप स्वास्थ्य केंद्र की बात करते हो, मैं प्राथमिक पाठशाला या प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के सामने मैं खड़ी हूँ। जब यहाँ पर साफ़ सफाई नहीं है, यहाँ लोगों की जो लोग जिनके पास पैसे नहीं है वही तो आते हैं सरकारी में, बाकी लोग तो आएंगे नहीं। जब उनकी कोई देख रेख नहीं हो रहा है, यहाँ कोई BMO नहीं सुन रहे हैं, ना डॉक्टर सुन रहे हैं, कोई सुनता ही नहीं है। जब हम लोगों की बात नहीं सुनी जाती तो आम जनता तो बिल्कुल परेशान है।
नहीं देखा जा रहा है कि अस्पताल में मरीजों को भोजन भी नहीं उपलब्ध हो पा रहा है।
मैं अभी अभी किचन में गई हूँ और मैंने देखा भी है, और वहाँ पर न तो मुझे तो ऐसा लगता है कभी भी खाना नहीं बनता है। मैंने जब पूछा तो बोले 2 बजे के बाद खाना बनेगा।
आप एक सभापति होते स्वास्थ्य विभाग में, क्या कहना चाहेंगे आप, क्या इसमें क्या कार्रवाई कराएंगे?
मैं ये कार्रवाई कराना चाहूँगी कि जो सही है उसकी कार्रवाई होनी चाहिए, और जो डॉक्टर और जो नर्स की जिनकी ड्यूटी है, अगर इस तरह की घोर लापरवाही की जा रही है, जैसे जच्चा और बच्चा को छुट्टी मिल गई, चूँकि हमारे पास 12 बेड है, अभी मैंने देखा लेबर रूम में 12 बेड है, 12 बेड में 5 तो अभी हमारे एडमिट हो सकते हैं। तो ऐसी लापरवाही जिनकी ड्यूटी है उनको निलंबन होना चाहिए। लापरवाही करते हुए अगर मैं पाए गए हैं तो मैं लिखूंगी भी, और मैं मीडिया के माध्यम से मैं सरकार से भी और कलेक्टर मैडम से भी और CMHO से भी मैं ये मांग करूंगी कि ऐसे डॉक्टर और ऐसे नर्स के निलंबन कराना चाहिए।
Sponsored by super 35 coaching संस्थान, नर्सिंग में फर्स्ट रैंक देने वाला रीवा का एकमात्र संस्थान। पता सिरमौर चौराहा, Rama Govind palace, 3rd floor, Rewa.